आज के इस बाते में लाकाते का रिक्रम में अर्शे करूंगा बिल्कुल हल्दी वेल्दी और हैपी होंगी और आपकी खुश्री को बढ़ाने के लिए आज हमारे साथ विशीश मेमान जुड़ रहे हैं और स्री गुपाल नारसन जी हमारे साथ जुड़े हुए हैं आप एड पस्ट भाषा में समझाते हैं आपकी जो विशलेशन चमता है वो बड़ा अच्छा लगता है बहुत-बहुत साथ वाद बहुत-बहुत स्वागत है आपका ने कि साथ में हमारे सुमिट जी जुड़ गये हैं आप IT सेक्टर से हैं डेश विदेश का अनुपाव आपके पा अर्टोपेटिक कार्य में बहुत काम किया है और बहुत ही अच्छे कवी भी है और आपके हर जन्रल में जो है आपकी बाते जो है बड़े अच्छी तरह से प्रिंट होती है तो पढ़कर हमें आपके अंत्र रिष्टि के बारे में पता चलता है तो आपका इंतजार है बस आप जुड़ जाए और इसके साथ में कुछ डॉक्टर सपना जी में हमारे साथ जुड़ रही थी उनका भी कुछ टेली कॉम्निकेशन का जो है मोबाइल शाद नया लिया है तो मश्किल हो रहा है आंको लेकिन फिर भी हम इंतजार कर रहे हैं और जो भी हमारे साथ जुड रहे हैं और देख रहे हैं आज के इस प्रोग्राम को करनल सोलंकी सर जैपूर से याद बेजा है सभी को याद किया है गोपाल नारसन जी सुमिछ सर और पदमश्री संजे सर रिशिका जी डॉक्टर सपना जी सभी को याद बेजा है सोलंकी सर बहुत बहुत धन्यवाद आपको और दूसरे हमारे में तरभी ओम शान्ती टू आल डिवाइन सोल्स गुद्यूनिंग करके मैसेज किया है बहुत बहुत धन्य बहुत शुक्रिया आप सभी का जो याद कर रहे हैं हमें और आज हमारा ये पारस हुआ एपिसोड जो है हमको कम्टीट करने वाले हैं और आप एक बहुत थी प्यारा सभी सुनाइए स्वागत है आपका रिशिगा कैसे हैं आप थैंकिए सर्व मैं थी तू आज में जो गी सुनाने जारी उसका नाम है एवतन बिल्कुप बिल्कुप स्वागत स्वागत एवतन बतन मेरे आबाद रहे तू मैं जहां रहूं जहां में याद रहे तू एवतन मेरे वतन एवतन मेरे वतन तू ही मेरे मन्जिल है पहचान तुझी से पहचू में जहां भी मेरे बुनियाद रहे तू पहचू में जहां भी मेरे बुनियाद रहे तू एवतन मेरे वतन एवतन मेरे वतन तुझ पे कोई गम की आच आने नहीं दू कुरबान मेरे चान तुझ पे शाद रहे तू कुरबान मेरे चान तुझ पे शाद रहे तू एवतन मेरे वतन ए वतन मेरे वतन ए वतन वतन मेरे आबाद रहे तू मैं जहां रहूं जहां में याद रहे तू इवतन मेरे वतन ए वतन मेरे वतन मेरे वतन मेरे वतन थैंकि locked was ये ए زी बहुत द्यियाट यूष चुनाया थेश्वति का और अजवी शीष्दिन है 21 October आजा दिन फौज की स्थापना भी आ जोई थी बश्वास चंदरोस जिसकी जो है करता दरता रहे तो उनको भी याद करते हैं बहुत बहुत साथ वाद थैंक यू सो मच और हमारे साथ जुड़ गए है डॉक्टर BKS संजे जी हमारे साथ जुड़ गए है पदम शरी बहुत बहुत स्वागत है आपका इस वादे मुलाखात तरिकर में संजे जी बिलकुल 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 आपको हम सुन पा रहे हैं स्वागत है आपका सर स्वागत स्वागत बहुत अभिनेंदन आपका नमस्का सर नमस्का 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 गोपाल नारसन सर मैं चाहूंगा सर के बारे में कुछ और वाते भी बताईए हमें सबसे पहले तो आपको बढ़ाई और पूरे ब्रह्मा कुमारी इस परिवार को बढ़ाई कि आज यह रेडियो मदुबन का बारसवा जो एपिसोड हम कर रहे हैं यह बारासव एपिसोड आज पूरे हो जाएंगे तो यह बहुत विलक्षन है और आपकी कड़ी मेहनत और है वह एक परमान है इस बात का कि बारासव एपिसोड में हम कर रहे हैं और आज हमारा सबसे बड़ा सोभाग है यह भी है कि आज हमारे साथ डॉक्टर बीकिया संजे जो हमारे बड़े भाई ही नहीं देश की धुरोवर हैं और आर्टोपेडिक सर्जरी में बहुत बड़ा हैं तो यह हमारे लिए सोभागी की बात है और इन सबसे बड़े बात यह है कि वह पड़े अच्छे इंसान भी है पिछले दिनों जब आप मदूबन आये थे मेडिकल कॉंफरेंस में तो मेरे एक मुलाकात हुई थी छणिक मुलाकात हुई थी हाला कि पहले से मेरा उनका औ दांत भर्मा कुमारी त्योरी यह उसको जो अपनाते हैं और आज जो अब हुए हो वह पस्तित हुए हैं उन्हेंने अपना समय दिया है कि यह डॉक्टर नीर्मला दीदी के लिए डॉक्टर नीर्मा दीदी जो पढ़जा-पिता प्रहमा कुमारी इस वरे सुद्धियाले क सेयुक्ष परसासी का होने के साथ साथ मुख्य परसासी का होने के साथ वो जो ग्यानशरब्ल एकेडमी थे इसके डेक्टर भी रही हैं और बहुत पुराने जवाने की MBBS है तो 88 वर्स की उम्र में चुकी वो गई हैं तो बीके संजी जानते हैं कि पुराने समय का जो MBBS है उसके क्या में थुआ करती है आप तो खुद एक आर्टोपेडिक सर्जन हैं बड़े विससक गए और देश विदेश में आपका नाम है तो आज हम इसलिए याद कर रहे है डॉक्तर निर्मला दीदी जी को कि उनका जो योगदान था देखे चिकिस्सक होना एक बहुत बड़ी बात है लेकि उससे भी बड़ी बात है कि वो चिकिस्सक अध्यात्मी को वो चिकिस्सक रुवानी हो और उसका चिकिस्सक का परमात्मा से संबंद हो ये बहुत बड़ी थी और उन्होंने कभी भी दो जो चेहरे होते हैं विक्तियों के अधिकतर हम देखते हैं वो उनका नहीं था वो तो जो अंदर है वही बाहर है यानि एक तरह से एक वह ऐसी मैं कहा सकता हूं कि संथ परवर्ती की एक आदर्स नारी सकती थी डॉक्टर निर्मला दिदी जी कि जो संभाव रूप में रहती थी और इस वर्य सेवा के साथ साथ सिकस्वे सेवा उन्होंने की और संपाझ समाध में तेश विदेश पहूंचाया और सब्सक्राइब अबहों पर भालत्य संस्क्रति का जंडあ लितिखाया कि हमारी संस्क्रत विदेश में अध्य कि हम रित अचते हैं पर म Почему कैटे ना कि मन और संस्कार जैसीहमारे मन होगा वैसीहमारी बुद्धी होगी और वैसे हमारे साफका वोंगे इसी दरष्टी से हम कहा सकते मिलए मैं भारत को एक बहुत बड़ा कि गिफ्ट दिया आ है विये दिया है कि पर माइमा केवल भारत की दर्थे प्वारत पर खला मोस नहीं है जानकी प्रमायर्पान से नहीं है कि किसी द्येवी सुरताने मोग्ए लेको कुमारी का सवर्ध करें जूरी है कि हम का मादमा के जैसे ignorant और करें की कुण धारन करके हम का है वह कैलाने का है वह तब होगा जब उनके उन्हारे अंदर आ जो है वह अंदर प्रॉटमा के सारे मूद संपन्थ थी तो इसलिए उनकी गिंटिया सेश्ट जन में होती है वर्यमात में और उनको Яद में है एक चंद लाइनों की कविता दे करके मैं हम दूसरों को सुने ने जो हमारे साथी आज किस परी चर्चाम भाग ले रहे हैं और हम फिर डॉक्टर बिके संजे जी का भी आसिरवाद लेंगे और वह भी डॉक्टर निम्ला दिदी को अपनी सर्दांजली अर्पित करेंगे द हम बोलना अच्छा बोलना उनकी वाणी के अभुसन थे इस और याद में अनवर्त रहना उनके दिंचरिया के छण थे मुंबई के व्यापारी कराने में दिदी निर्मला ने जनम लिया मां जगनंबा से पालना लेकर उन्होंने विदेश का रुख किया सतर देशों में घ् सतकर्म करके धरा पर निर्मला दिदी चली गई सीव परमात्मा में वीलीन होकर एक राज योगनी चली गई एक राज योगनी चली गई आज हमने उनकी देह का भी अंतिम संस्कार किया है तो आज हम उन्हें अपनी ओर से भावविनी सर्दान ली अर्पित करते हैं तमेज भाई जी जे जी शुक्रिया बहुत बहुत अन्यवाज शुक्रिया आपका बहुत ही अच्छी बाते आपने बताया है और अच्छा लग रहा है हमारे साथ नीता नायक जुड़ गई हैं गुजरास से अनोनेम ओम शान्ति लिग के वेजा है और बारा सा एपिसोड क शिका को भी याद किया है और इसी के साथ मैं अभी डॉक्टर संजे जी को जोड़ना चाहूंगा अधम शिरी को वो अपनी भावनाएं हमारे साथ साधा करे और निर्मला दीदी के बारे में कुछ बाते अपने शेयर करे और ब्रह्मकुमारी संस्थान में आकर उनका जो ए अधम शांति अधन्यवाद जो आपने मुझे आउशर दिया वे बड़े दुख की बात है वैसे तो मेरे लिए स्वभागी की बात होती कि मैं नारसंजी की इस चैनल में जुड़ रहा हूं लेकिन दुख की बात यह है कि आज जिस दिन जुड़ रहा हूं वहां निर्मला दिदी जी का जो अंतिम समय में जुड़ रहा हूं वह बड़े दुखी बात है आपने अभी कहा कि ब्रह्मा कुमारी इसका मेरा मानना है मैं ब्रह्मा कुमारी से पिछले साल गया था तो यह मेरी दूसरी मुलाकात थी जो प्रह्मा कुमारी से जो हमारा अनभाव है या जो मैंने उनके बारे में सुना है या जो उनके बारे में हम जानते हैं और जिनके बारे में लोगों से मैं सुनता हूँ तो वो तो एक बहुत अच्चमभित घटना भी है और एक ऐसी संस्था है जो समाज के लिए इतना कुछ कर रही है और अपने ही देश में नहीं देश के आप सोचिए ती डेड़ सो देशों में इतना कुछ कर रही है तो उतना कुछ और उससे भ होना ही अपने आप में बहुत संद्न सिलता की बात है कोई चिकत्सक मैं नहीं समझता हूँ के वो संबेदन सीलना पहली बाद और संबेदन सील होने के बाद य Erfahrhmm Skill के साथ जोड़ जाते हैं तो उन में संस्था की सोने में सभागा होताता हैidir वो क्यों कि यह संस्था ही है जो इतनी संबेदन सीलता बढ़ना ऐसी संस्था या ऐसे लोगों को दूसरे लोगों के लिए नहीं पूरे मानाव जाती के लिए जो काम कर रही है वो बिल्कुल अतुल नहीं है मुझे पिशली साल मिला निर्मला दीदी से भी मेरा थोड़ी देर के लिए वहां पर मुलाकात हुई और एक डॉक्टर के नाते जो कर रही जो अभी आपने कहा कि सतर देशों में कर रही और निश्वार्द भाव से जो सेवा कर रही बहुत है और हम जैसे जब वहां चिकित स चिकिन तोब लोग ओढ़े संस्था में पुहुंचते हैं देखते हैं जृक्टे मैं टार में खड़े हुए हैं थो भाइंबी ऑस्तर मिल जाए तो मैं तो कहूँगा, इक धन है, कि वहां पे जो लोग जोड़ते हैं, और से जिस्पकून के सेवा दूसरों के लिए तो सेवा बनती ही है, लेकिन उनकी सेवा हैं, दूसरों के लिए प्रणा का काम करणा है। नब कोई वे स्में डश carbon है तो सरी की आवाज है या रहा रही होगी तो कहीं किसी संगीती आवाज वा रही तो इस तरह से है तो मैं मैं कहूंगा मुझमें बदलाव आया है हमारे व्यक्ति आप देखए हैंवे ब्रह्मा कुमारीस के आपको सोची कि जो व्यक्ति आप सोची ये पिछले 40 साल से किसी चीज का सेवन कर रहे हूं और सेवन भी वह भी नसीली चीज का सेवन कर रहे हूं और आपके उस प्रांगाण में पहुंचने से पहले आज वह चीज छूड जाती तो इससे बड़ी बात क्या हो सकती है और यह संस्थ तरह है कि बहुत से चिकित सक काम कर रहे हैं समास से भी काम कर रहे हैं जो व्यक्ति काम कर रहे हैं जिनके बारे मैं देखा और मैं उनसे नहीं इतना प्रभावित हूं कि साब वो हमारे अभी नहीं आज ही की बात कह रहा हूं कि आपके वहीं के ब्रमक्मारी जो कि अभी हमा पित लोग या निर्मलादीदी जैसे समर्ट लोग होंगे तो वो संस्था तो सरकुछ ना कुछ करेगी ही और मैं समझता हूँ मेरी सुप्रामना है संस्था के लिए और मेरी सद्धान जली है निर्मलादीदी के लिए ओम शांती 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 ओम शांती डॉक्टर स दादा मना हमारे संस्तान में जो फाउंडर मेंबर है उनके लड़के की तरह आप लगते हुए ऐसा उन्होंने लिखा है तो बहुत बहुत दन्यवाद शुक्रिया आपका आईए आगे बढ़ते हैं और संजे सर जो है काफी शोशल वर्ग भी करते हैं और अभी गाउं में भ क्रेंदी रहे हैं तो निशिक तो और वह फो लगा था इस तरह के कि आशिए और यजा और अपने ओनदीर का करता हैं आई ये हमारे बीच अभी सुमिज जी को मैं जहूंगा कि आप आप आइटी प्रोफेशनल है तो आप भी अपनी भावनाई विचार हमारे साथ साजा कीजिए बहुत-बहुत स्भागत है आपका संजी सुमिज जी और दन्यवाद मुझे आउसर प्रदान करने के लिए मैं पिछले अकरीबन 15 साल से ब्रह्मा कुमारी से जड़ाओ और प्रेसेंटली मैं इंदॉर में हूँ एक यूके बेस्ट कंपनी है उसमें ऐसे सीनियर मेनेजर कारेगरत हूँ तो डेफिनेटली जो ब्रह्मा कुमारी से जो ग्यान है डेफिनेटली वह परमात्मा का ग्यान है और वहती अमेजिंग ज्यान है मेरी जो यूगल है मेरी वाइफ है वो मेरे को इस ग्यान में लेके आये थे 15 साल पहले और बाबा हमें जो ग्यान दे रहे है जो परमात्मा म में ग्यान दे रहे हैं राजियों के माध्यम से मतलब मैं उसको इस शॉर्ट जो हमारा अभी सेशन चल रहा है इसमें एक्स्प्रेंड तो नहीं कर पाऊंगा बट यहीं बोल सकता हूं में कि जो भी जीवन में उपर नीचे जो परिस्थिति आती हैं और जीवन में जो भी उत हम लोगों यहीं पता है कि संगम यूग चल रहा है और जो कि कल्यूग का अंत है और यह सो साल का संगम यूग है और जो कि शुरुआ जिसकी 1936 में हुई थी तो सो साल मतलब 2036 में है तो 2036 के पहले बाबा पूरी तरह से हमको संपून पवित्र बनाके नई दुनिया में ले अधर देवां तो कम और जॉइन दब्रमा कुमारी जो नौट और अग्सेप्ट एट संथिंग लेक्शन रहता है और जो आपका जो भी अक्टिविटी रहती है उसमें काफी जो है आप चेंजे सील करते हैं बहुत आप डिफेरेंट तरीके से चीजों को हैंडल करते हैं मैं यदि मेरी बात करूँ तो मेरे सारे कस्टमर्स जो भी यूएस कस्टमर्स हैं तो डेफिनेटली लेक्ट देहेव लेक्ट 10-12 ओवर्स अफ बहाइंड डन इंडिया स्टाइमिक राइट तो उस केस में क्या हो नों को पांसे छे घंटे का उनके साथ में आवरलेपिंग साल में ऐसी परिस्टिया आई है जिबकि मेरे फादर के गड़नी फैल हो गई और बहुत ही सिच्वेशन से थी कि असा लगता था कि इन परिस्टियों सो कैसे निकलेंगे बट ये जो परमात्मा का ज्यान है जो बाबा का ज्यान है उसकी वज़े से हम लोग उन सब चीजों से बहार आपा है ओम शंती में इतना ही बेरी तवस्टियों समिच जी बहुत बहुत धन्यबार शुक्रिया अपना अनुभाव साजा करने के लिए और बहुत ही गैरी बात आपने बताएं कि ये कारिया जो है ब्रहमकुमारी समस्थान का विश्व परिवर्तन का कारी करने होती है तो वो पूर्वतियारी जो है अब हो रही है ये आपने बताएं तो आई आगे बढ़ते हैं और अध्यात्मिक जो है बले विश्व को या यूग परिवर्तन के लिए हो लेकिन ये ग्यान खुद को जो है बहुत ज्यादा जो है सुकून देता है जैसे ही आप म वो आपकी फुल्फिल्मेंट हो जाती है जो कहीं भी दुनिया में आप खरीद नहीं सकते हैं और वो परमात्मा से कनेक्ट होने के बाद आटिमेटिकली हो जाती है तो ये बहुत ही अच्छी चीज़ है जो हम सभी ब्रह्मा कुमारी संस्थान में फ्री में निश्वरिया और योग का अनभव कर रहे हैं बहुत ही अच्छी बात आप तो आई इसके साथ मैं आप सभी को जूड़ना चाहूंगा फिर से एक बार और सोनिया जी हमारे साथ जूड़ गई सोनिया रावल दमश्कार आप सुन रहे हैं रीडियो आदबन बंजिरो 7.8 FM पर बाते मिला काते इस कारिक्रम को सुन रहे हैं संजे जी मैं चाहूंगा कि एक ठोड़ा सा ब्रेक लेते हैं और मैं चाहूंगा कि एक बहुत ही प्यारा सगीत आप सुनाइए और हमारे साथ फिर से डॉक्टर संजे जी हमालता जुड़ गया है पत्मिश्री तो उनके लिए एक बहुत ही प्यारा सगीत देडिकेट करें और सभी को मेरा नमस्कार नमस्कार गीट के लिए कहा गया तो मैं गीट प्रिश कर रहा हूं प्लीज जी जी जाने वालो जरा मुड़ के देखो मुझे एक इंसान हूं मैं तुम्हारी तरह जिसने सब को रचा अपने ही रूप से उसकी पहचान हूं मैं तुम्हारी तरह जाने वालो जरा इस अनोखे जगत के मैं तकदीर हूं मैं विधाता के हाथों की तस्वीर हूं एक तस्वीर हूं इस जहां के लिए धरतिमा के लिए शिव का वर्दान हूं मैं तुम्हारी तरह जाने वालो जरा थैंक यू, थैंक यू, थैंक यू, बहुत बहुत दन्यवार, शुग्रिया आपका, thank you so much, बहुत अच्छी बाती आपने बताया और अच्छा लग रहा है डॉक्टर सपना शायद जून नहीं पा रही है किसी कारणवश और अभी मैं वापस जो है गुपान नारसन सर को जोड़ना चाहूंगा एक जो मैसेज है, आप क्या बताना चाहते हैं, एक संदेश के रूप में अपनी भावनाएं व्यक्ते कीज़ए चोटा सा मैसेज, जी आज हमने अपनी डॉक्टर निमला दिदी को अंतिम विदाय दी है और अगनी के सुपर्दू को किया और उसके बाद उनकी याद में योग करने के साथ साथ भोग भी लगया गया, तो कल फिर आप जानते हैं कि दुर्ग अश्टमी है, और परसो पिर नौमी है, तो दुर् कन्या का पुजन होता है, कन्या को कोई एक तरह से सम्मान दिया जाता है, और ब्रह्मा कुमारी संस्ता एक ऐसी संस्ता है, जो कन्या को आगे लेकर चलती है, प्रमादमा हमेशा कन्या को नारी सक्ति को आगे लेकर चलते हैं, तो ये विशू की एक पहली संस्ता है, जहां प तो couch 1695 का तो ये तो और खुरा अन्हें लेकिन चलिएंगा है जिट्टिन च्राइभ कि सब्सक्राइब में होगा तो मैं कहते हो परमात्मा ने तो बहुत पहले से ही नारी शक्ति को सत्प्रतिसार रख्षंड दिया है नारी शक्ति को आगे बढ़ाया है और कहते हैं कि जहां नारी होती है वहां स्वर्ग होता है जहां नारी होती है वहां सांती होती है जहां नारी होती है वहां सम तो में आती दुनिया न cream में टूरी दुनिया का निर्मान करने वाली है और दूनिया Ko को को से लीड करने वाली आक हमारे पौलिटेगर्स में भी देखिए आप स्रीमती इंद्रागांदी अंतराश्ट्रेस पर देखें मारगेट थेचर और इसी तरह से कल्पना चावला जो अंतरिक्ष में कही है तो एक नारी शक्ति ने मुकाम हासिल किया है तो उसी के पर्तिक के रूप में आज एक नारी शक्ति हम लोगों से विदा हुई है लेकिन व परिवटतार का यह दोड चल्ला है संगम्यूंग में हम है तो हम आगे बढ़कर के इस संगम्यूग से सत्यूग में जाएंगे और उसी की तैयारी हम कर रहे हैं और उसी के पार्ट हम बजा रहे हैं ऐसे समय में बारति वाश्ट ऑपिसॉड मंदूबन रेडियो ने कीये है तो इसके लिए मैं आपको उन्हां बदाई देता हूं और अपनी और से डॉक्टर निर्मला लीदी को फिर से सर्दान जिलियर पित करता हूं रमेजबाई जी बहुत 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 दन्यवाल शुक्रिया गोपाल नासुंचर बाड़ा अच्छा लगा बहुत यह अच्छी भावनाएं आपने रेक्ट किया है और बहुत ही प्यारा सा संदेश आपने दिया किस तरह से सरकार अभी महलाश शक्ति करन के साथ महला को समान देते हुए उन्हें अधिकार भी दे रहा है और यह चीजे ब्रमा कुमारिस में शुरुआत से ही प्रमात्मारी किया है यह आपने बताने तो आई आगे बढ़ते हैं और महला शक्ति में हमारे साथ डॉक्टर सपना गुपता भी आ गई है डॉक्टर सपना गुपत से पिछले 28-30 सालों से जुड़ी हुई है और यही एक अकेली ऐसी संस्था जो है मैंने देखी है जहां पर वाकई में देखा जाए तो पूरा प्रशाशन जो है वो महिलाओं द्वारा ही कंप्लीट किया जाता है जैसे कि शिप बबाब भी कहता था नारी शक्ति में अगर कर सुदार कोड़ने तो नारी को लेगी उनका एक नारा था जो हो बाथे सिर्फ यहां पे जो कहीant जाती तो मैंने तो आज तक जहां कहीं पर भी मैं क्योंकि फूरा लगबग लगबग भारत का 80% मेरा गुमा हुआ है तो मैं गोवा में भी गई थी तो मैंने आपको एक बार किस्ता सुनाया था हमारा एक बाते मुलाकाते में एक दिन एक एपईसोड में मैंने आपको बोला था कि जब मैं गोवा में थी तब मैंने देखा कि वहां पर बाबा का घर है आप सोची है मतलब क्रिश्चन कम्यूनिटी वहां पर 90% है अब जब उस ताइम में उस जगे पे जब मैंने बाबा को याद किया और आप सोची है कि मतलब एक देड़ किलोमेटर के अंदर मुझे बाबा का घर मिल गया था आप सोची है और मतलब मैं वहां की बात करूं या और अंगाबाद की का बात करूं मैं बहुत जगे में घुमती हूं भारत में तो हिमाले में भी जब मैं गई थी तो मतलब दीदियों का वर्चस वह जहां कहीं पर भी सेंटर मैंने देखा है मतलम बाइंट लोग कहते ना पान्दव सेंशन जो है वो मदद जरूर करती है लेकिन सारा जो हैद्लिंग है जो सारा प्रशयाशन का जो देख रहें मैंने देखा दादियों को द देखते ही आ रहे हैं शुरूर देख़ा है प्रकाशमनी या जनी दादी को देख उसह तो अगर आत्मा के बारे में तो खेर हमने जाना ही है लेकिन शरीर के बारे में जब हम अपने मेडिकल लाइन में जानते हैं तो हमको यह बताया जाता है कि महिलाओं का शरीर is a hormonal body बताब पूरे हार्मोन से बना हुआ है तो अगर पहले के टाइम में भी शादी के बीच में gap का एक ही कारण होता था क्योंकि महिला जल्दी बुड़ी हो जाती है यह fact है कि महिलाओं में जो aging होता है बुड़ापा होता है वो पुरुषों से बहुत जल्दी आता है इसलिए पहले के टाइम में पुरुष और महिला की शादी में जो होती थी तो उनके बीच में age difference बहुत जादा रखा जाता था कारण यही था तो सोचिए जब अगर महिलाओं की body को कहा जाता है science के दौर में कि महिलाओं का जो शरीर हार्मोनल body होता है तो हर्मोनल body मतलब mood swing करना या यह करना तो उस हिसाब से अगर आपको बोला जाए कि you have to be very disciplined और आपको दो बजे उठना है तो difficult होगा किसी के लिए भी difficult होगा तो मेरा ऐसा माना है कि उस समय पर उस तरीके से महिलाओं जो यहां पर दादिया करती है शिव शक्तियां जो करती है वो जबर्दस काम है मतलब इतना amazing काम मैंने तो कहीं नहीं लिखा है कि मतलब शक्तियां जो hormonal body जिसको अगर हम कहें science के उसमें बाशा में और वो लोग मतलब दो बजे उटके तपस्या कर रही है और सोची सोती में 10 बजे 11 बजे कभी कोई आ जाता है ब्रह्मा भोजन के लिए बोजन के लिए कोई आ जाता है वो कभी मना नहीं करते मैंने centers प हुआ है वहां पर चंडीगड में भी गई हुँ मैं और आपके एहमदाबाद के बहुत सारे centers में विजिट की हैं तो मैंने हर जगे यही दिखा है वहां पर दीदियां जो होती है मतलब संडे को जो special class है गुरुवार का जो वोग है अब देखी ना कितनी फूर्ती से काम कर मतलब ओING केवल मैं जो मांतियू महिलाहें कर सकती है और महिलाओं का जो सबसे जदाए शर्शक्ति करора र जया कितनी ने विमन्स इंपावरमेंट मैंने कहीं तो केवल हमारी ब्हामा कुमारी इसनस्ता में देखा है मैंने कभी नहीं देखा कि भाई लोग आगे बढ़े है अगर अगर थादी रतन मोईनी जी का नाम आएगा शिस्टर शिवानी का नाम माता है तो अगर हम देखें तो कहीना कहीन नारी शक्ती को ही प्रतानता है हर जग़े, आप देख़ेगा ना कवल माउंट अवू कि बात करू नहिसे हमेरे, बोब भारत में, जितने भी उस सेंटर चिला ज़ता है शिरुकर की हमाल से देख हे सेंटर है दो किलोमेटर दूर पर दिदी को आप देखे की हमापे वहां पर अफधेशर दीदी वगरहा है लिए पूरे रड़ी होके डेकॉरम एक जो हमारा मेंटेन रखते हैं हम लोग महिलाओं के लिए बहुत मुश्किल होता है यह हम लोग को क्योंकि हम दूर से देखते हैं आसान हो दिखता है हमको लेकिन एक बी-इग अ-विमेंग एक महिला होने के नाथ मुझे पता है कि एक कितना मुश्किल होता है अपने आप में एक छोटी सी बात है लेकिन फिर भी बताना चाहूंगे मैं जब छोटी थी स्कूल में जाती थी तब मैं दीदियों को देखती थी तो मैं यही सोची थी यह लोग 12 महीने 300 पैसर दिन सपीत कपड़े कैसे पहन सकते है पता अदो मेरे को मन में इतना क्योरसिटी होता था मतलब उइट कलर को मिंटेन करना आप में कितना मुश्किल होता है क्योंकि हम जब चोटे थे थे स्कूल में साटरेड़े साटरेड़े वॉइट शूंग जाये घुट वॉइवार वाली बात बता रहे हुब मतलब ने बहुत चोटी चोटी सी चीजे लेकिन अगर आप डेली रूटीन में सब चीजों को देखेंगा हो तो इनका बहुत बड़ा महत वह, डेकोरम है, दीबिया इतना maintain करती है अपने आप को कभी मैंने बाबा की सेवा में मैंने कभी किसी भी दादी कभी भी किसी सिस्टर को मैंने नहीं देखा कि कोई मना कर रहा हो मैंने तो जब भी देखा है कोई course के लिए कोई phone कर दे हाँ बिलकुल हाँ जी हाँ जी हमीशा दिलासपुर रही में कई वर्षों तक तो मैंने यही देखा हर दीरी का इतना इंपोर्टन्ट रोल मतलब पूरा सेंटर वो लोग मैनेज कर रहे हैं मिंटेन कर रहे हैं मतलब बहुत मैं मानती हूँ कि ब्रामा कुमारी संता के अलावा मैंने तो यह कहीं नहीं देखा है और आपका जो रेडियो मदुबन का प्रोग्राम है जिनसने आज 1200 एपिसोड पूरे किये हैं पहले तो आपको बहुत हारदिक शुकामना है कि आपने एतना लंबा पीरियड आपने निकाला है तो बहुत अच्छे होते हैं आप लोग के, अपिसोड्स बहुत अच्छे होते हैं आप पूरे देश में से क्यों रतन चाट-चाट के आप लाते हैं और उनके साथ में इंट्रिव्यू करना लोगों तक इतनी सेवा पहँचाना आप लोग का भी काम बहुत जबर्दस काम है और मुझे इतनी खुशी है वाकई मैं आपने 1200 की है मैं कहते हूं ये 10,000, 20,000 और जितने अपिसोड पूरे कर सकते हैं एक दिन में दो अपिसोड भी आप रिलीज करें तो मैं उतनी शुपकामनाय आपको हार्दिक शुपकामनाय मैं देना चाहती हूं और ये ब्रह्मा बाबा द्वारा इस्तापित संसा है और नारिया इसमें हमेशा अगरणी रही है और मैं इस बात के लिए बहुत हमेशा दिल से आपारी हूं कि आप जब भी आपको लगता है तो आप हम लोगों को याद करते हैं हम लोगों को बुलाते हैं मेरे लिए बहुत सौबागे है कि यहां इस मंच पर आकर और मैं इतने सारे लोगों के बीच में आप देखे ना कितनी बड़िया सुब कामना है आती है लोगों की तो यह सब इतने ज़र लोगों के साथ में इंटराक्शन करना आप लोगों के बिना कहां मुश्किल मतला हम लोगों के लिए बहुत ही मुश्किल होता है क्योंकि 24 गंटे हम लोग पेशेंट पेशेंट, काउंसिलिंग और इनी सब चीजों में लगे रहते हैं पर थोड़ा बहुत जो क्यते ना दुआओं वाला जो थोड़ा बहुत भी टाइम होता है वस यही टाइम होता है जब हम लोगों आपके साथ में होते हैं ऐसे तो बाबा की याद में काम करते ही हैं हम लोग लेकिन फिर भी जब आप नारी शक्तियों का जैसे निर्मला दीदी का आपने प्रोग्राम किया बहुत ही अच्छा प्रोग्राम था और अभी 1200 एपिसोड आपने पूरे किये मैं तो बहुत ज़़ादा अच्छा प्रोग्राम था प्रोग्राम था ज़़ादा रहे हैं तैंक यू बहुत बहुत धन्यवाद शुग्रिया आपने डॉक्टर सपना जी ने बहुत अच्छा एक्सपिरियंश शेर किया हमारे साथ में और करनल सोलंकी सर डॉक्टर सपना जी को याद कर रहे हैं और बहुत इमात्पुन जानकारी दी आपने ब्रह्म कुमारी संस्थान के बारे में आपको बहुत बहुत धन्यवाद करके मैसेज किया है दॉक्टर सोलंकी सर ने याद किया और विजय धवन जी ने ओम शानती बेजा है बिके अनीज भाई ने भी आप बच्छो से मात उमिदे हैं चूशक्ती रुहानी सेना करके मैसेज किया अनीज जी बहुत भाद धनिवार शुक्रिया आपका नीता नाइक ने भी विखा है स सब्सक्राइब मैसेज के तुरुपर सब्सक्राइब करें करा न आपकाकर मैसेज संग्हार जोलुक है तो यह message जो है परमात्मा के बच्चे बच्चे तक पहुच पाए कि यह संगम यूग है और इसके बाद में सत्यूग आने वाला है तो अपने आपको जितना हम transform कर सकें हमें कर लेना चाहिए और जो राजयोग meditation के माध्यम से जो भी हमें परमात्म ज्यान मिल रहा है उसको हमें अमारे जीवन में धारंग करते हुए आगे बढ़ते रहें समय जी बहुत बाद धन्यवाज शुक्रिया आपने बहुत ही शौट में बहुत ही सुन्दर संदेश आपने दिया चलिए मित्रो आज के से एपिसोड में जहां पर हम लोग 1200 एपिसोड पूरा कर रहे हैं इसके खुशी तो हई हैं लेकिन ये आप लोगों के बिना संभाई है आप लोग जुडते हैं और आप लोगों का प्यार मिलता है इसलिए हम लोग कर पाते हैं तो यूँ ही अपना प्यार बना के रखिएगा हमारे साथ जुड़े रहेगा तो हमें और हैपिसोड बनाने में आपकी मदद मिलती रहेंगी तो करते रहेंगे और फिर से एक बार निर्मला दीदी को भावपूर ना बहुत-बहुत श्रदा समन सब्सक्राइब की तरफ से रेडियो टीम की और से और गोपान लारसन सर को भी बहुत-बहुत शुप कामना है आप अपने अनभूपों साजा किया अच्छा लगा में और डॉक्टर संजे जी पदमचरी उनको भी बहुत-बहुत शुप कामना है संजे जी हमारे साथ जुढने के लिए बहुत-बहुत-बहुत अच्छा लगा में मेरी शुबाशाओं के साथ फिर मिलते हैं एक नए एपिसोड में तब तक आप बने रही हैं जीवन के हर पहलों पर होती है बाते हर वर्ग के हर लोगों से होती मुलाकाते सब के मन तो भाती है बाते मुलाकाते रंग विरंगे फूलों का गुल्डस्ता है ये बड़ा निराला सुंदर अनुपम्मंच है ये आओ हम सब मिल करें इसकी शान बढ़ाए इंद्रधनुशी रंगों से इसको सजाए छिपी हुई प्रतिभा को हम आगे लाए बाते मुलाकाते कर ले थोड़ी थोड़ी हम बाते मुलाकाते बाते मुलाकाते हो बाते मुलाकाते